चलिए आज बनाती हैं बिहारी स्टाइल बहुत ही स्वादिष्ट सॉफ्ट pua। आप एक बार इस तरीके से aate ka pua ज़रूर बनाएं, सभी को पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगेंगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए सॉफ्ट स्वादिष्ट aate ka pua बनाना हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें एक बड़ा बाउल लेना है, इसमें डाल देना है आटा। मैं गेहूं का आटा ले रही हूँ। हमें इसमें डेढ़ कटोरी आटा लेना है। आप तीन कटोरी आटा ले सकते हैं, उसी अकॉर्डिंग आपको चीनी डालना है। मैं डेढ़ कटोरी ली हूँ, यानी तीन हिस्सा में एक हिस्सा हमें इसमें चीनी डालना है। मैं ब्राउन शुगर डाल रही हूँ, आप गुड़ ले सकते हैं या फिर वाइट वाला जो शुगर आता है वो भी ले सकते हैं। दो तीन इलायची को हमें कूट कर डालना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे हमें मिक्स करना है। आटे को अच्छे से मिक्स कीजिएगा। जितने अच्छे से आप इसे फेंटिएगा उतना ही फूला फूला आपका pua बनेगा। इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से गेहूं के आटे का pua ज़रूर बनाइएगा। देख सकते हैं मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स कर रही हूँ। इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फेंटना है। इस तरीके का हमें बैटर चाहिए। ये अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, न बहुत ज़्यादा गाढ़े हैं न बहुत ज़्यादा पतले हैं। इसी तरीके का बैटर रहेगा तब आपका pua बहुत ज़्यादा बढ़िया बनेगा। देख सकते हैं अभी हमें कढ़ाई में डाल देना है तेल। मैं घी ली हूँ, आप तेल भी ले सकते हैं। घी हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखिएगा, मीडियम गर्म तेल में इसे डालिएगा। ऊपर से थोड़ा-थोड़ा हमें इस तरीके से तेल को डालना है। ये अपने आप ही फूल जाते हैं, अच्छे से फूल जाएंगे, एकदम ऊपर तक आ जाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये फूल चुके हैं। तो अभी हमें इसे पलट लेना है और दोनों साइड से इसे हमें गोल्डन कलर आने तक तल लेना है। इसे हमें निकाल लेना है। मैं एक और pua आपको बनाकर दिखा रही हूँ। सेंटर में हमें डालना है और ये अपने आप ही बाहर फूलने लगते हैं। आप थोड़ा-थोड़ा साइड से तेल डाल दीजिएगा जिससे ये काफ़ी आसानी से फूल जाते हैं। देख सकते हैं बहुत आसान है इसे बनाना और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। थोड़ी देर बाद इसे पलट लेना है और दोनों साइड गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई कर लेना है। इसी तरीके से हमें सारे पुए को बना लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट aate ka pua बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अंदर से बहुत ही बढ़िया बने हैं, एकदम फूले फूले सॉफ्ट बने हैं। तो आप इस खास टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपका जो pua है बहुत बढ़िया बनेगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.